जय हिंद दोस्तों, welcome to we make sure. मेरा नाम है गैरी और मैं अपने शॉपिंग एक्सपीरियंस के बिहाफ पे आ, कोशिश करता हूँ आप लोगों की पूरी हेल्प कर सकूँ शॉपिंग करने में। सो, आज हम अनबॉक्स एंड रिव्यू करने वाले हैं master CHOW ब्रांड की ओर से instant noodles chowmein flavour. तो ये ऑर्डर करने से पहले मैंने कुछ वीडियोस एक्सप्लोर की, तो उसमें मैंने कुछ चीज़ें नोट की जो मुझे लगता है कि उन्होंने इसे प्रिपेयर करने में थोड़ी सी चूक कर दी है। तो मैं उस चूक यानी कि जैसा कि उन्होंने बनाया तो मैं उसे थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में प्रिपेयर करूँगा। कैसे प्रिपेयर करूँ और प्रिपेयर जो मैं जिस तरह से मैं करूँगा कि उस तरह से अच्छे रिजल्ट्स आ पाते हैं, तो ऑनेस्टली रिव्यू आपके साथ शेयर करूँगा। और बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो मैंने इसे अमेज़ोन से सिक्सटी फाइव रुपीज़ में ऑर्डर किया है। मैंने टू पैक्स ऑर्डर किए हैं और वन थर्टी रुपीज़ मुझे इसके चार्जेस पड़े। और खुशी की बात यह है कि इसके साथ मुझे किसी भी तरह के डिलीवरी चार्जेस नहीं पड़े। तो क्या इसे इस प्राइस में लेना वर्थ होगा या नहीं, और भी बातें आपके साथ आगे वीडियो में शेयर करूंगा। Definitely I will make you sure. Alright, so I just got my delivery just after four days of order. तो चलिए जल्दी से मैं इसे अनबॉक्स कर देता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे टू पैक्स मैंने ऑर्डर किए थे, तो एज it is हमें मिल गए हैं। तो पैक्स कुछ ऐसे दिखते हैं और पैक की लिड पे आप देखेंगे इसके ऊपर ड्रेनेज के लिए कुछ पोर्स दिए गए हैं और कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दिए गए हैं, डिटेल्स में आगे पढ़ेंगे। इसके ऊपर अगर रैपर भी लगा हुआ है तो मैं चलिए जल्दी से इसका रैपर हटा देता हूँ। तो एक तरह की ये सील ही है, तो आप चाहें तो इसके इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। आगे मैं डेफिनेटली स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने ही वाला हूँ, तो that's why अभी के लिए आप चाहें तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए आप इसके लुक्स पे ध्यान दीजिए, because मैं सिर्फ फ़िलहाल वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। सारी बातें डिटेल में करेंगे, बिल्कुल भी आप जल्दबाजी मत कीजिए। तो वो है ऐसा है इसका कुछ पैक पैक तो देखने में कब कहूँगा, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो इसकी लिड को निकालने के लिए तो मैं इसकी लिड निकाल देता हूँ। तो रैपर की सील के बाद एक और सील हमें देखने को मिल जाते हैं, तो इसके साथ हमें पीनट्स भी एक छोटी सी पैकेट में मिल जाते हैं। तो इससे प्रिपेयर करने की जो इंस्ट्रक्शंस इसके ऊपर दी गई हैं और साइड बाय साइड भी दी गई हैं।
तो दोनों सेम ही हैं, आप चाहें तो इसे भी फॉलो कर सकते हैं, बट जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, कुछ लोगों ने फॉलो पहले किया और रिज़ल्ट उतने अच्छे नहीं आए, तो मैं थोड़ा सा जो है चेंज उसमें करने की कोशिश करूँगा और फिर देखते हैं रिज़ल्ट कैसे आते हैं। पैक के बॉटम में हमें इसका एमआरपी और वेट एक्सेट्रा देखने को मिल जाता है। तो चलिए जल्दी से इसकी जो पैकिंग है अनरैप कर देते हैं। तो let's see what we got in the cup. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसके साथ हमें एक कांटा मिल जाता है, एक प्लास्टिक का हल्का फुल्का सा कांटा। सो नेक्स्ट है हमारे पास whole wheat grain, sorry whole wheat से बनी हुई noodles. तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये अमेज़ोन में इसके डिस्क्रिप्शन में बताया गया है क्लियरली कि ये होल व्हीट यानी कि गेहूं से बनाई गई है, इसमें मैदे का यूज़ नहीं किया गया। तो नेक्स्ट हमारे पास है chowmein सॉस। तो chowmein सॉस के इंग्रेडिएंट्स क्या है, चलिए उस पर भी नज़र मार लेते हैं। इनमें से कुछ मुख्य इंग्रेडिएंट्स यानी कि चीफ इंग्रेडिएंट्स है, यानी कि soybean oil, vinegar, garlic paste. तो इनका स्वाद उभर कर आता है, बहुत जल्दी आता है। तो आपको थोड़ा सा इसमें ही खेल खेलना है, क्या खेलना है मैं आगे आपको बताऊंगा। तो इसके साथ हमें एक वेजिस का पैकेट मिलता है। तो ओवरऑल हमें इसके साथ टू स्मॉल पैकेट्स मिलते हैं। तो इसके ऊपर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके भी इसकी जो प्रेपरेशन का जो एक ढंग है अकॉर्डिंग टू द ब्रांड आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप मेरे बताए हुए तरीकों को भी आजमा सकते हैं। आ, ये इट्स अप टू यू. अगर आप मेरे द्वारा पर आप एक बार वीडियो पूरे देख लें, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको स्टार्टिंग में भी ड्रेनेज दिखाए थे, तो आगे चल के देखेंगे कि ड्रेनेज कैसे होती है, डेफिनेटली देखेंगे। तो चलिए अब जल्दी से मैं बॉयल वाटर लेके आ जाता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो है noodles को यानी कि chowmein को कप के अंदर ही डाल लेना है खोल करके। उसके बाद आपको बॉइल्ड वाटर लेके आना है। सो uh, मैं बॉइल्ड वाटर काफ़ी खोलता हुआ पानी है, तो आपको ध्यान रखना है आपके हाथों पे ना लगे। तो मैंने इसमें बॉइल्ड वाटर डाल दिया है। तो वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस में बताया गया था कि वेजिस बाद में सॉरी पहले डालनी है, बट मैं यहाँ पे वेजिस बाद में डाल रहा हूँ। और इसके बाद मैं इसे थोड़ा सा शेक कर दूंगा स्पून के साथ या कांटे के साथ, सो दैट कि ये noodles में घुल मिल जाए, ऐसा नहीं कि ये नीचे नीचे रह जाए या फिर ऊपर ऊपर रह जाए। तो यहाँ पे एक चेंज तो मैंने ये वाला कर दिया कि वेजिस इसके साथ अच्छे से मिक्स हो जाए, सो दैट हमें हर बाइट में जो है वेजिस आए ही आए। तो यहाँ पर मैं इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देता हूँ। तो according to the Amazon description वहाँ पे पाँच मिनट का टाइम दिया गया था, तो मैं उनसे फॉलो करते हुए पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देता हूँ। तो पाँच मिनट तो हो गए हैं।
तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर इंस्ट्रक्शन में लिखा गया है कि इस थोड़ा सा पानी इसमें छोड़ दे, बट जो वीडियोस मैंने ऑब्जर्व की उसमें उन्होंने किसी भी तरह से थोड़ा सा भी पानी नहीं छोड़ा, तो बिल्कुल ही पानी निकाल दिया। तो मैंने हल्का सा पानी इसमें छोड़ दिया था। तो पानी ड्रेन करने के बाद ये कुछ ऐसा लगता है। और इसका जो कांटा तो हल्का फुल्का था, तो मैंने घर से ही अपना कांटा ले लिया और मैं इसमें soya sauce ऐड कर रहा हूँ। तो सेकंड और थर्ड चेंज मैं ये कहूँगा कि उस बाकी वीडियोस में उन्होंने पूरे का पूरा ही पैकेट डाल दिया था। अगर घर में बहुत सारा नमक है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमें सारा का सारा नमक ही डाल देना या कुछ कोज विनेगर खट्टा होता है तो उस बात को ध्यान में रखना है। अगर हम सारा पैकेट इसमें डाल देंगे तो ऑब्वियस सी बात है noodles खट्टी हो जाएंगी। तो मैंने सारा पैकेट नहीं डाला, आधा ही डाला है, आधे से थोड़ा कम ही कहूँगा। तो उसके बाद मैंने इसमें पीनट्स डाले और मैं इसे मिक्स कर देता हूँ। तो मैं इसे कांटे के बजाय इसे लिड लगाकर थोड़ा सा शेक कर देता हूँ ताकि ये वेल मिक्सड हो जाए। तो मिक्स होने के बाद मैं इसे टेस्ट कर लेता हूँ। तो वो अच्छा है, बट थोड़ा सा कम spicy है। मैं थोड़ी सी soya sauce या फिर कहूँगा कि इसके साथ जो हमें सॉस मिली मैं थोड़ी सी और ऐड कर लेता हूँ। अब आप कह सकते हैं कि मैंने तकरीबन 50 टू 55% ऑफ पैक मैंने यूज़ किया है, 100% नहीं किया। अब मैं इसे मिला लेता हूँ, तो अब टेस्ट करता हूँ। जी हाँ, अब टेस्ट इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा मसालेदार नहीं है, फीका फाका भी नहीं है। आप ऐसे कह सकते हैं कि और बच्चे भी इसे खा सकते हैं। बट यहाँ पे बात यह है कि आप इसे मैगी से कंपेयर ना करें, मैगी का टेस्ट अलग है। अगर आपने आटा noodles खाए हैं तो एज it is इसका टेस्ट वैसा ही है। chowmein बस एक नाम दे दिया गया है, बट आप इसे आटा noodles भी कह सकते हैं। तो ओवरऑल आपको इसमें सोयाबीन और सोयाबीन सॉस यानी कि soya sauce और विनेगर और गार्लिक का टेस्ट बेसिकली आ रहा है। तो मुझे उतना खास पसंद नहीं आया, कोज मैंने इसे खट्टा भी नहीं होने दिया, ज़्यादा spicy भी नहीं होने दिया। अगर मैं इसमें थोड़ा सा और स्पाइस करता हूँ, हाँ अगर आप इसमें चिली सॉस ऐड करते हैं तो डेफिनेटली इसका टेस्ट थोड़ा बढ़ जाएगा। अगर आप तीखा खाने के शौकीन हैं तो डेफिनेटली आप इसे खा सकते हैं, बट मुझे इतनी खास पसंद नहीं आई। अगर स्टार्स की बात हो, मैं इसे टेन में से थ्री एंड हाफ और मैक्सिमम फोर स्टार्स ही दूंगा। यहाँ पर मैं एक बात क्लियर कर दूं, अगर आप इसे मैगी के टाइप ऑफ टेस्ट वाला समझकर ऑर्डर कर रहे हैं तो आप ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए। आप अपने मनी और टाइम दोनों वेस्ट मत कीजिएगा। अगर आप नए नए टेस्ट अनुभव करना चाहते हैं तब भी आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको पता है कि chowmein का टेस्ट कैसा होता है तब को तब तो आप हो सकता है कि आपको पसंद आ जाए।
ज़्यादा मसालेदार नहीं है और चिली सॉस के साथ इसे मसालेदार बनाया जा सकता है। ओवरऑल ऐसा नहीं है कि अब आपको बिल्कुल ही बेकार लगेगी। हाँ, हो सकता है कि कहीं ना कहीं आपको कमी नज़र आएगी, बट वो जो होती है ना मैगी वाली फीलिंग, वो उससे कोई भी रिप्लेस नहीं कर सकता डेफिनेटली। और आपको हमारा ये रिव्यू कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर एंड अगर आप भी कोई प्रोडक्ट सजेस्ट करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सजेशन फॉर्म दिया गया, जाइए उसे भरिए और एक बार आप हमारे चैनल को विजिट ज़रूर कीजिएगा, आपको पसंद आने वाला है। और हो सकी तो पसंद आने के बाद सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.